हेलो एंड वेलकम, आप देख रहे हैं बिज़बाज़, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। अब तक biz tak की टीम की तरफ से आप सभी को नए साल की शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे साल 2019 में कौन सी कारें हुई लॉन्च, किन गाड़ियों ने इस साल मचाया धमाल कार बाजार में। साल 2019 ऑटो सेक्टर के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, ज़्यादातर ऑटो कंपनियों पर मंदी की मार रही, कारों की बिक्री 20 साल के निचले स्तर पर पहुंच गई, लेकिन साल के आखिर में लॉन्च हुई कुछ गाड़ियां और ग्राहकों ने हाथों हाथ उन्हें ले भी लिया। साल 2019 में जिस कार ने सबसे ज़्यादा धमाल मचाया वो है किया सेल्टॉस, और इसी कार से इस कार कंपनी ने अपनी धमाकेदार एंट्री की। ये पहले ही साल में भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली कॉम्पैक्ट एसयूवी बन गई। किया सेल्टॉस को सबसे ज़्यादा लोकप्रिय इस कार की कीमत ने बनाया। किया सेल्टॉस की एक शोरूम कीमत 10 लाख रुपए से शुरू होती है, जबकि टॉप वेरिएंट की कीमत 17 लाख रुपए है। किया सेल्टॉस की नवंबर में चौदह हज़ार पाँच यूनिट्स बिक्री हुई, जबकि अक्टूबर में सेल्टॉस की बारह हज़ार आठ सौ यूनिट्स बिकी। सेल्टॉस की बुकिंग सत्तर हज़ार के पार चली गई। बाईस अगस्त को किया ने सेल्टॉस को लॉन्च किया था और सिर्फ चार ही महीने में किया सेल्टॉस ने बुकिंग के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। किया सेल्टॉस के अलावा जिस कार ने 2019 में धमाल मचाया है वो है एमजी हेक्टर। 27 जून 2019 को लॉन्च हुई थी ये कार और एसयूवी बाजार में काफी लोकप्रिय बनी हुई है। नवंबर में कंपनी ने हेक्टर की तीन हजार दो सौ उनतालीस यूनिट्स बेची। वहीं कंपनी के पास बुकिंग का आंकड़ा तीस हजार के पार हो गया है। हेक्टर की एक शोरूम कीमत बारह लाख अड़तालीस हजार रुपए है, जो कि सत्रह लाख अट्ठाईस हजार रुपए तक जाती है। इंटरनेट कार होने की वजह से इसमें सौ से भी ज्यादा कनेक्टिविटी फीचर्स दिए गए हैं। एमजी हेक्टर को देश की पहली इंटरनेट कार कहा जाता है। हुंडई वेन्यू ने भी इस साल लोगों की पहली पसंद का काम किया। ये कार गूगल ट्रेंड में नंबर वन पर रही, यानी गूगल में सबसे ज्यादा हुंडई वेन्यू कीवर्ड सर्च किया गया। मंदी के बीच हुंडई ने भारतीय बाजार में एसयूवी सेगमेंट में वेन्यू को उतारा था। हुंडई वेन्यू भारत में इक्कीस मई 2019 को लॉन्च हुई थी। जुलाई महीने में वेन्यू भारत की बेस्ट सेलिंग कार बन गई थी। वेन्यू की दिल्ली में एक शोरूम कीमत साढ़े छह लाख रुपए से ग्यारह लाख एक हजार रुपए के बीच है। नवंबर तक देश में साठ हजार से ज्यादा यूनिट्स हुंडई वेन्यू की बेची जा चुकी हैं। पेट्रोल और डीजल दोनों वेरिएंट्स में आती है। हुंडई ने इस कार में सभी तरह के हाईटेक फीचर्स दिए हैं। दिखने में क्रेटा से थोड़ी छोटी है। यूथ में हुंडई वेन्यू को लेकर काफी क्रेज है। यही वजह है कि गूगल ट्रेंड में भारत की नंबर वन कार रही। साल 2019 में मारुति की जो एक कार लॉन्च हुई वो है एस्प्रेसो। इस कार को भी मिनी एसयूवी की तरह देखा जाता है। एस्प्रेसो ने लॉन्च के चंद महीनों में भारतीय बाजार पे अपनी पकड़ बना ली। मारुति एस्प्रेसो 30 सितंबर 2019 को लॉन्च हुई थी। दिल्ली में मारुति सुजुकी एस्प्रेसो की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत तीन लाख उनहत्तर हजार रुपए है, जबकि टॉप वर्जन कीमत चार लाख इक्यानवे हजार रुपए है। Maruti S Presso B S six norms वाले पेट्रोल इंजन के साथ लैस है। इंजन और पावर के मामले में मारुति सुजुकी एस्प्रेसो में नौ सौ अट्ठानवे सीसी का पेट्रोल इंजन दिया गया है, जबकि साढ़े पाँच हज़ार आरपीएम पर 50 किलोवाट की पावर और साढ़े तीन हज़ार आरपीएम पर नब्बे एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। माइलेज के मामले में मारुति एस्प्रेसो प्रति लीटर 22 किलोमीटर का एवरेज देती है। एंट्री लेवल कार खरीदने वालों के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है। ये वो कार्स हैं जिन्होंने मंदी के बावजूद बिक्री के रिकॉर्ड कायम किए। ये चारों कारें बिक्री के मामले में दो में सुपरहिट साबित हुई हैं। तो हर रोज इसी तरह एक नए टॉपिक के साथ हम बिज़बाज में हाजिर होते हैं, लेकिन आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल है biz tak, सब्सक्राइब कीजिए।